क्या भारत में बनने जा रहा है sanatan dharma, यानी कि हिंदू धर्म का सबसे बड़ा महाविद्यालय? sanatan dharma को मिटाने की इतनी कोशिशों के बावजूद भी RiteshwarJi Maharaj कैसे sanatan dharma और हिंदू धर्म को बचा रहे हैं, जरा उनके मुख से ही सुनते हैं।
भारत ही नहीं, विश्व का सबसे बड़ा सनातन विश्वविद्यालय का निर्माण, उसके लिए एक हज़ार एकड़ भूमि का अधिग्रहण uttar pradesh में हमने कर लिया है।
अरे वाह!
और ये दुनिया का सबसे बड़ा सनातन विश्वविद्यालय होगा, जो सनातन के रिचुअल्स को, उस संस्कृति को, जो मानवता की संस्कृति है, बार बार कह रहा हूँ, वसुधैव कुटुंबकम, पूरी वसुधा को बचाने का वो विश्वविद्यालय होगा, जहां पर बचपन से लेकर सोलह संस्कार के पालन, विवाह के समय का पालन, एक छोटे से बच्चे का लालन पालन, उसके एक एक चीजों का जो बीस फैकल्टीज होते थे पहले के गुरुकुलम में, वो सारी फैकल्टीज रहेगी।
हुँ। हुँ।
उसके साथ साथ आधुनिक विज्ञान का समावेश जो आज के जीवन में जरूरत, और दोनों का फ्यूजन बनाकर एक विद्या पद्धति तैयार की जाएगी, जिसको सनातन शिक्षा बोर्ड के नाम से जाना जाएगा।
वाह!
और मुझे पक्का विश्वास है कि मैं सबसे कहता भी हूँ, जितने भी ऋषि हैं, महर्षि हैं, साधु हैं, संत हैं और मीडिया हैं, जो भी हैं, लीडर हैं, सबसे कहता हूँ, प्रत्येक भारतवासी से कहता हूँ, आप सब भी सनातन विश्वविद्यालय का मांग कर लीजिए, सनातन विद्या बोर्ड का मांग कर लीजिए। ये आते ही एक दो पीढ़ी के बाद हमारे बच्चों के पास भगवान राम की मर्यादा होगी और श्री कृष्ण की मुस्कुराहट होगी, और भारत पूरी दुनिया को विश्व गुरु की तरह लीड कर रहा होगा।
वाह!
ये बहुत जरूरी है, क्योंकि मैं कितनी भी बातें कर लूं, कितना भी जिंदाबाद ये कर लूं, सोमनाथ कई बार बना, कई बार टूटा, आज फिर बना रहे हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
इसको न टूटे, इसकी क्या तैयारी है? इसकी तैयारी सनातन की विद्या है, सनातन का एजुकेशन है।
सत्य।
बचपन से ही सनातनी एजुकेशन लेकर जब बच्चे ऊपर उठेंगे तो इतने मजबूत, इतने शौर्य, इतने आनंदित होंगे, और देश का वातावरण ऐसा होगा कि यहाँ कोई तोड़ने की बात नहीं करेगा, सब जोड़ने की बात करेंगे। और हम चाहते भी तो हैं कि जोड़ने की बात हो, अब तोड़ना बहुत कुछ हो चुका। जुटे और सब कुछ जुटेगा, जहां अन्याय नहीं होगा, ये sanatan dharma ही सिखाता है। तो सभी लोग सनातन शिक्षा बोर्ड की मांग करें। मुझे लोग कहते हैं खाली मांग करना तो सबको ही आता, आप कर क्या रहे हैं? तो मैं ये कर रहा हूँ जो दुनिया का सबसे बड़ा सनातन विश्वविद्यालय बनाने जा रहा हूँ, और ये हिम्मत मैंने किया है, और हिम्मत किया है तो देखिए सब कुछ मेरे लिए उपलब्ध हो रहा है। और ये बनेगा तो मुझे लगता है रोल मॉडल के रूप में बनेगा पूरी दुनिया का, और भारत सरकार इसको अडॉप्ट करेगी।
हुँ।
और शायद तब तक मुझे पक्का विश्वास है भारत में सनातन शिक्षा बोर्ड बन जाएगा। जैसे राम मंदिर खंडित था, बन गया, वैसे बख्तियार खिलजी ने जिन ग्रंथों को जलाए थे वो सारे ग्रंथ फिर से हमारे हृदयों में जागृत हो जाएंगे जब सनातन शिक्षा बोर्ड भारत में बन जाएगा।
हुँ।
सबको मांग करनी चाहिए और सबको इसके लिए काम करना चाहिए।